Hey guys, welcome to Disha classes. तो दोस्तों, S.I. की जो भर्ती है अनाउंस हो चुकी है और आपका 4 सितंबर को एग्ज़ाम है, तो बहुत ही कम दिन बचे हैं हमारे पास, 73 डेज़ हैं ओनली तैयारी के लिए। तो हम लोग पुराने पेपर से स्टार्ट करते हैं। लास्ट ईयर जो आ, मतलब इसका लास्ट पेपर जो हुआ था वो हुआ था 7 अक्टूबर 2018 को। 100 सवाल हैं इसके अंदर पूरे। तो अभी हम सर जो हैं पूरा डिस्कशन करेंगे पेपर का। जो राजस्थान आर्ट एंड कल्चर का पार्ट है, ज्योग्राफी वाला जो पार्ट है, वो हम अलग से डिस्कस भी करेंगे, अलग से उसकी थ्योरी भी पढ़ेंगे और बाकी सारी चीज़ें आपको सर बताएंगे। तो 7 अक्टूबर 2018 को जो ये पेपर हुआ था S.I. का, इसकी जो आंसर शीट थी वो 14 फरवरी 2019 को इन्होंने RPSC की साइट पे डाली थी। तो जितने भी आंसर्स हैं वो सारे टैली किए हुए आंसर हैं, तो आप लोगों का रिवीजन भी हो जाएगा, पुराना पेपर किस पैटर्न का आता है वो भी आपको पता चल जाएगा। तो चलिए अब हम इसके जो 100 क्वेश्चंस हैं वो सारे करते हैं और सर इसकी इंपॉर्टेंट जो चीज़ें हैं वो भी आपके साथ डिस्कस करेंगे। Thank you.
Thank you ma'am. तो यह Sub Inspector भर्ती 2016 की थी। इसमें पहला सवाल था, चौहान राजवंश के निम्नलिखित शासकों को कालक्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए। कौन से राजवंश पूछा? चौहान राजवंश। पृथ्वीराज फर्स्ट, अजयराज, अर्णोराज और विग्रहराज। ये देखिए चारों ही सीक्वेंस में दिए गए थे। सबसे पहले पृथ्वीराज फर्स्ट आए थे, फिर अजयराज आए, फिर अर्णोराज आए, फिर उसके बाद विग्रहराज आए। दूसरा है, उस नेता को पहचानिए जो जयपुर प्रजामंडल, तो पहले का आंसर हो जाएगा नंबर चार पे एक दो तीन चार, मतलब चारों सीक्वेंस में ही है। दूसरा है, उस नेता को पहचानिए जो जयपुर प्रजामंडल में सक्रिय नहीं था, मतलब जयपुर प्रजामंडल में जिसकी भागीदारी एक्टिवली नहीं थी, तो ये आंसर होगा प्रयागराज भंडारी, क्योंकि रामकरण जोशी, दौलतमल भंडारी और देवीशंकर तिवारी ये तीनों जयपुर प्रजामंडल के सक्रिय सदस्य थे। कुशासन के आधार पर लॉर्ड डलहौजी ने जो विलय की नीति अपनाई थी, तो उसमें सबसे पहले उसने किस राज्य को ब्रिटिश राज्य में मिलाया, तो अवध। ये मोस्ट रिपीटेड सवाल है, या तो इसको पूछते हैं अवध को किस आधार पे मिलाया, तो कुशासन के आधार पे। कुशासन के आधार पे किसको मिलाया, तो अवध को। निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? थेवा कला प्रतापगढ़ सोनी परिवार की है ही, मीनाकारी जयपुर की है ही, ईरान से आई थी। अजरक प्रिंट जो है वो बाड़मेर, तो यहाँ आंसर हो जाएगा थ्री, अजरक प्रिंट बाड़मेर, ये सुमेलित नहीं है। टेराकोटा शिल्प है वो मोलेला की है ही। अब उसके बाद आते हैं सूची एक का सूची दो से मिलान कीजिए और प्रयोग किए गए कूट के आधार पर दी गई सूची में सही उत्तर का चयन कीजिए। तो ये पांचवा सवाल था, तो इसका सही आंसर हो जाएगा पहला।
कर्णीदान सूरज प्रकाश पुस्तक लिखी थी। श्यामल दास इन्होंने वीर विनोद लिखी थी। यहाँ मैं आपको बता दूं, कर्णीदान जी ने सूरज प्रकाश लिखी, श्यामल दास जी ने वीर विनोद। तो दो चार ये पहले और तीसरे में दोनों में मिल गए। उसके बाद अगर हम बात करें मोहनोत नैन्सी, तो मारवाड़ रा परगनारी विगत लिखी थी इन्होंने, और सूर्यमल मिश्रण थी, उन्होंने वंश भास्कर लिखी थी। तो ये बुक्स हैं, और सूर्यमल मिश्रण की ये किताब तो मोस्टली रिपीटेड पूछी ही पूछी जाती है। तो अगर आपको दो भी इनमें मैचिंग के आते हैं तो आपके सवाल 50 परसेंट से ज़्यादा सही होने की संभावना है। तो आर्ट एंड लिटरेचर का डेवलपमेंट राजस्थान के सिलेबस में S.I. में एज इट इज मेंशन किया गया, तो आप सभी बुक्स को, सभी ऑथर्स की बुक को अच्छे से पढ़ेंगे। छठा सवाल है, कौन सा मंदिर गुर्जर प्रतिहार वास्तुशैली का नहीं है? तो इसका हो जाएगा चार चौमा का शिव मंदिर। ये कहाँ है? ये है सांगोल कोटा में, गुप्त काल का मंदिर है। ये गुर्जर प्रतिहार वास्तुशैली का नहीं है। नृत्य शैली जो गरासिया जनजाति से संबंधित नहीं है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा गवरी, क्योंकि गवरी किस जनजाति की है? भील जनजाति की। उसके बाद आते हैं निम्न में से कौन ढूंढाड़ी की उपबोली नहीं है? तो राठी, राठी ढूंढाड़ी की उपबोली नहीं है। ये दिशा मैडम ने आपको क्लास में अभी करवाया था। कंपनी अधिकारी जिसकी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान कोटा में हत्या की गई थी, तो वो मेजर बर्टन थे। इनका सिर काट के कोटा के द्वार पे लटकाया था। तो ये कोटा में हिंदू मुस्लिम एकता भी है ब्रिटिश के खिलाफ खिलाफत के लिए। तो कोटा हमेशा, कोटा का जो आंदोलन था अठारह सौ सत्तावन का, वो लैंडमार्क है, तो उसे हम अच्छे से पढ़ेंगे। स्वर्ण नगरी हॉल किस जैन मंदिर का भाग है? ऐसा कौन सा जैन मंदिर है जिसका हॉल स्वर्ण नगरी हॉल है वो उसका एक भाग है? तो वो हो जाएगा नसिया मंदिर अजमेर। तो नसिया जैन मंदिर जो है उसमें स्वर्ण नगरी हॉल है। फिर उसके बाद ग्यारहवें सवाल की बात करें तो ग्यारहवां सवाल है कि शक संवत कब स्टार्ट हुआ? तो शक हुआ अठहत्तर ईस्वी में। विक्रम संवत कब स्टार्ट हुआ? तो विक्रम संवत हुआ 57 ईसा पूर्व। हिजरी संवत कब प्रारंभ हुआ? तो हिजरी हमें पता ही है 622 ईस्वी। तो रिमेनिंग गुप्त काल हो गया 319 ईस्वी। तो ये शक और विक्रम और हिजरी ये तीनों मोस्ट हैं, या तो ये डायरेक्ट पूछे जाते हैं या मैचिंग में। तो ये पूछा गया था, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आंसर दो चार तीन एक दो। राजस्थान के प्रारंभिक मध्यकाल के राज्यों में अक्षपटलिका की जिम्मेदारी, अक्षपटलिका डेजिग्नेशन से समझ आ जाएगा, चीफ अकाउंट ऑफिसर था ये, मुख्य लेखाधिकारी। तो अक्षपटलिका क्या काम करता था? मुख्य लेखाधिकारी की चीफ अकाउंट ऑफिसर का काम किया करता था।
निम्नलिखित आंदोलनों को आरोही कालक्रम के अनुसार जमाए। आरोही मतलब बढ़ते के अनुसार, पहले कौन सा हुआ, दूसरा कौन सा हुआ, उसके बाद कौन सा हुआ। तो इसका हो जाएगा, पहला हो जाएगा होम रूल आंदोलन, दूसरा खिलाफत, तीसरा सविनय अवज्ञा और चौथा भारत छोड़ो। ये 1940 का है, 1930 का है, खिलाफत 1920 का है और होम रूल सबसे पहले एनी बेसेंट ने कर ही दिया था। तो द राइट आंसर क्या हो जाएगा, चार ए सी बी डी। मुगल काल में लीलावती पुस्तक का फारसी भाषा में किसने अनुवाद किया था? ये इंपॉर्टेंट था क्योंकि अबुल फजल और अबुल फैजी में कंफ्यूजन है, तो लीलावती है वो अबुल फैजी की है। तो मुगल काल की जितनी भी पुस्तकें हैं जिनको बाद में दूसरी भाषाओं में कन्वर्ट किया, फारसी में कन्वर्ट किया, वो याद रखने वाली बातें हैं। मुगलों से वैवाहिक संबंध स्थापित करने वाला प्रथम राजपूत परिवार कछवाहा वंश था। कोप तेईस यानी कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी यूएनएफसीसीसी, वो क्लाइमेट चेंज वाली, कहाँ आयोजित हुआ था? बान में। फिर चौबीस हो गया पेरिस वाला, वो सारे अब पूछे जा सकते हैं। बोराट का पठार कहाँ पर है? उदयपुर के उत्तर पश्चिम में कुंभलगढ़ से गोगुंदा तक। तो ये ज्योग्राफी, राजस्थान ज्योग्राफी में से पूछा गया है। जैव विविधता हॉटस्पॉट सक्यूलेंट कारू ये कहाँ है? तो बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट हो गया ये, तो ये कहाँ है? ये है अफ्रीका में। उस टाइम ये बड़ी चर्चित में आया था, इसको एंडेंजर्ड करने की बात चली थी, तो ये उस टाइम का करंट का सवाल था, तो ये पूछा गया था। अगला है 2011 की जनगणना के अनुसार किन जिलों में सबसे कम महिला साक्षरता है? तो जैसलमेर सिरोही तो चारों ऑप्शन में ही है। उसके बाद है जालोर बाड़मेर, तो आंसर थ्री इज राइट. इस बार भी 2011 से ही सवाल आएंगे क्योंकि 2021 की जनगणना तो कोरोना की वजह से स्टार्ट ही नहीं हो पाई। उस पल्लता दर्रा यह किस किस के मध्य स्थित है? तो उस पलता दर्रा चिली और अर्जेंटीना के मध्य स्थित है। ये चर्चित रहा था इसलिए इसका पूछ लिया गया था। करंट से आप अपडेट रहे। दिशा मैडम 500 सवालों की सीरीज ला रही है Current Affairs की, उसमें नेशनल इंटरनेशनल सभी जो चर्चित मुद्दे रहेंगे, तो आप अगर उन्हें ध्यान से सुनेंगे तो आपको फ़ायदा होगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, वीडियो को भी लाइक करें, अपने दोस्तों से आप इसे शेयर कर सकते हैं। राजस्थान में लौटते मानसून की ऋतु है, तो लौटते मानसून की ऋतु है राजस्थान में अक्टूबर से दिसंबर। आंसर थ्री इज राइट. और लौटते मानसून से वर्षा कहाँ होती है हमारे भारत में? तो तमिलनाडु अकेला। फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया द्वारा जारी स्टेट ऑफ फॉरेस्ट रिपोर्ट 2017, राजस्थान का कुल कितना वन क्षेत्र है? तो नौ दशमलव पाँच सात। तो अब क्या पूछ सकते हैं, इसको बाइफर्केट कर देंगे। वृक्षों में क्षेत्र कितना है, वृक्षों व झाड़ियों सहित कितना है, सघन वन कितने हैं, विरल वन कितने हैं। तो हमें ये फॉरेस्ट रिपोर्ट पढ़नी होगी इस बार, हम पढ़ेंगे इसको आगे क्लासेज में। कौन सा तट भारत के पश्चिमी तट का भाग नहीं है?
तो इसका द राइट आंसर इज़ है कोरोमंडल तट, ये पूर्वी तट का भाग है। निम्नलिखित में से कौन सा लोहा इस्पात उद्योग हिंदुस्तान स्टील लिमिटेड से शासित नहीं है? तो ये कुल्टी कर्नाटक वाला जो है वो शासित नहीं है। सेलवास क्या है? ये वर्षावन है, सघन वर्षावन है, भूमध्य रेखा पे पाए जाते हैं, जिनको पृथ्वी के यूं कह दो फेफड़े भी कहा जाता है, तो ये सेलवास है। नेपाल हिमालय किसके मध्य में अवस्थित है? तो कुमाऊं हिमालय, नेपाल हिमालय, पंजाब हिमालय, हमने चारों हिमालयों का क्लासिफिकेशन किया था। तो नेपाल हिमालय काली नदी और तीस्ता नदी के मध्य अवस्थित है, तो ये इसमें पूछ लिया गया। तो बचे हुए तीनों को हम अभी क्लासेज में करेंगे ज्योग्राफी में, आप वहां हमसे इसे पढ़ सकते हैं। भारत में पाए जाने वाले अधिकांश लोह धातु किस किस्म के होते हैं? तो भारत में होते हैं haematite, magnetite, haematite, limonite, siderite. तो magnetite is the best quality, siderite is the poorest quality, सबसे कमजोर है। लेकिन हमारे कहाँ है भारत में कौन सा हेमेटाइट ज़्यादा है, ये याद रखने वाला सवाल है। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य 2016-17 में कॉफ़ी का सर्वाधिक उत्पादन, किसी भी वर्ष ले लो, कर्नाटक ही कॉफ़ी का सर्वाधिक उत्पादन करता है हमारे देश के अंदर, तो द कर्नाटक इसका राइट आंसर। रूर औद्योगिक प्रदेश कहाँ है? जर्मनी में। रूर प्रथम विश्व युद्ध में भी इसने बड़ी भूमिका निभाई थी। जब जर्मनी की पराजय होती है तो रूर क्षेत्र उससे छीन लिया जाता है, उस एस्पेक्ट में भी इम्पोर्टेंट है। हमारे S.I. के सिलेबस में वर्ल्ड के इंडस्ट्रियल रीजन बता रखे हैं, तो उसमें रूर सर्वाधिक इंपॉर्टेंट है, तो वो भी एज इट इज पूछ लिया गया। जाखम बहुउद्देशीय परियोजना राजस्थान के कौन से जिले में अवस्थित है? तो जाखम किस जिले में अवस्थित है? प्रतापगढ़ में। इकतीसवां सवाल था, भारतीय संविधान संघ में अवशिष्ट शक्तियां किसका अनुसरण किया गया? तो अवशिष्ट शक्तियां हमने कहाँ से लिए? कनाडा। तो हमारे संविधान के जो विदेशी स्रोत हैं, हम पॉलिटिकल सेक्शन में उसे पढ़ेंगे तो वहाँ एक अच्छे से इसको याद कर लेंगे। भारतीय न्याय व्यवस्था में जनहित याचिका मतलब पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन पीआईएल जिसको बोलते हैं, कौन लेके आए? पीएन भगवती लेके आए थे, राजस्थान के ही हैं, चर्चित रहे हैं हमेशा से, इन्होंने अच्छा कार्य किया। राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग, इसके विन्यास क्या है, मतलब मानवाधिकार आयोग की स्ट्रक्चर क्या है, मानवाधिकार आयोग में कितने होते हैं? तो एक अध्यक्ष और दो सदस्य होते हैं। अब मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष कौन है, वर्तमान में कौन है, वो हम सारे आपको राजस्थान की जब प्रशासनिक संरचना समझाएंगे उसमें पढ़ाएंगे। कौन से राज्यों में स्थानीय सरकार के पंचायती राज स्वरूप को सर्वप्रथम अंगीकार किया गया? तो जब नेहरू जी ने किया था तो राजस्थान और आंध्र प्रदेश, हमारे तो नागौर और आंध्र प्रदेश, यहाँ पे पंचायती राज व्यवस्था को सर्वप्रथम अंगीकार किया गया। मूल अधिकार से संबंधित जनहित याचिका जो पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन है वो कहाँ दायर की जा सकती है? तो दोनों जगह दायर की जा सकती है, हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में। तो ये हेबियस कॉर्पस, मैंडेमस, ये जो पांचों हैं उसको हम यहाँ पे डिटेल से पढ़ेंगे। मौलिक अधिकार के रूप में हटाए गए संपत्ति का अधिकार पहले किस अनुच्छेद का भाग था? तो ये आर्टिकल 19 का भाग था। आर्टिकल 19 क्या है? वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता। तो ये उसी का एक भाग हुआ करता था, बाद में हटा के इसको कहाँ कर दिया, अब ये सवाल पूछ ले, तो इसको हमने कर दिया 300 कै में। वर्तमान राजस्थान राज्य विधानसभा में कितने सदस्य मनोनीत हैं? तो मनोनीत का हमारे कोई प्रोविजन नहीं है, तो राइट आंसर इज जीरो. विधानसभा की स्ट्रक्चर दिशा मैडम ने अभी आपको पढ़ाई है, उसको दोबारा से अच्छे से पढ़ लें। विधानसभा के अंदर एससी के कितने लोग हैं, एसटी के कितने लोग हैं, महिला कितनी है, एससी की महिला कितनी, एसटी की महिला कितनी, टोटल सीट कितनी, इस बार महिलाएं कितनी, इन सब में से एक सवाल Sub Inspector में आपको जरूर मिलेगा। भारत के संविधान की प्रस्तावना में दिए गए आश्वासनों का सही क्रम क्या है? तो आश्वासनों का सही क्रम है न्याय, स्वतंत्रता, समानता, बंधुता और एकता को बढ़ाने वाली जो प्रियम्बल के अंदर शब्दों का सीक्वेंस है वो भी पूछ लिया गया, तो प्रियम्बल को अच्छे से याद करेंगे। भारत के संविधान में एक व्यक्ति एक समय में कितने राज्यों का राज्यपाल हो सकता है, इसकी कोई लिमिट निर्धारित नहीं की गई। जरूरत पड़ने पर वह दो, चार, पाँच कितने भी राज्यों का राज्यपाल का दायित्व निर्वहन कर सकता है। चालीसवां सवाल है, भारत सरकार अधिनियम 1935 जिससे हमारा संविधान 80 परसेंट बना है, उसकी विशेषता प्रांतीय स्वायत्तता उसने दी थी, संघीय न्यायालय की स्थापना की थी, केंद्र में अखिल भारतीय संघ की स्थापना की थी, यानी ए बी सी तीनों इसके राइट आंसर हैं। लोकायुक्त की जांच के दायरे में आते हैं, सही विकल्प होगा। राजस्थान में लोकायुक्त की जांच के दायरे में कौन आते हैं? तो इकतालीसवें का है मंत्री आते हैं, सचिव आते हैं, राज्यपाल नहीं आते, स्वायत्त शासनों के अध्यक्ष आते हैं, यानी कि एक, दो और चार, यानी पहला जो आंसर है वो इसका सही आंसर है। भारत की संविधान सभा का निर्माण कैसे किया गया? तो ये सवाल डिलीट कर दिया गया था क्योंकि इसमें दो आंसर सही थे, तो बोनस देने के बजाय सभी को बोनस के रूप में शामिल कर दिया, अदरवाइज कोर्ट में ये लंबा चैलेंज हो जाता। अब अगला 43 सवाल है, वो बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल पूछा, हमेशा सवाल पूछा जाता है, अधिकतम संख्या मंत्रिपरिषद में कितनी हो सकती है? तो हमें पता है पंद्रह प्रतिशत हो सकती है, हमारे 200 एमएलए हैं, मतलब 30 मंत्री हो सकते हैं। लेकिन इन्होंने चालाकी से सवाल पूछ लिया न्यूनतम, तो अगर कोई जल्दबाजी में न्यूनतम को अधिकतम पढ़ लेता तो वो पहला आंसर कर देता और वो उसका गलत हो जाता। न्यूनतम राइट आंसर होगा सेकंड ग्यारह प्लस एक, इतने तो आपको रखने ही रखने, आप अधिकतम उनतीस प्लस एक रख सकते हो। ये एक अच्छा सवाल पिछली बार पूछा गया था।
भारतीय संसद के दोनों सदनों में गतिरोध की स्थिति में संयुक्त बैठक का प्रावधान किया गया है। संयुक्त बैठक मात्र सामान्य विधेयकों पर बुलाई जाती है। संविधान संशोधन विधेयक पर भी संयुक्त बैठक का प्रावधान अनुच्छेद 102 में वर्णित किया गया है। तो जो चौवालीसवें में है तो ये जो थर्ड है ये गलत है। 102 में संविधान संशोधन की स्थिति में दोनों सदनों से अलग अलग पारित कराना है, संयुक्त बैठक का कोई प्रावधान नहीं है। तो राइट आंसर इज फोर. भारतीय जनसंघ के संस्थापक बीजेपी की सरकार थी तो पूछ लिया, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी। तो अब कांग्रेस की सरकार है तो आप एक्सपेक्ट करो कांग्रेस क्या पूछ सकती है। तो ये कुछ राजनीति है वो भी एग्जाम को इन्फ्लुएंस्ड करती है। मानव विकास रिपोर्ट 2016 के अनुसार भारत का कौन सा स्थान है? तो अभी दिशा मैडम ने अलग अलग सूचकांकों में भारत की रैंकिंग आप बता रखी है, आप उस वीडियो को देखें तो आपको पता चलेगा कि किस रैंकिंग में कौन से पे है। तब एक सौ इकतीसवें रैंक पे हुआ करता था 2016 में। पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो एन के सिंह। राजस्थान में 2018-19 के बजट में किस स्थान पर ऊँटनी के दूध के प्रसंस्करण व विपणन के लिए मिनी प्लांट? अब ये बड़ा चैलेंजिंग सवाल था क्योंकि बीकानेर में तो लगा रखा है, लेकिन बजट की बात पूछ ली, बजट में कहाँ किया गया है? तो बजट में जयपुर में किया गया था, तो राइट आंसर होगा दो, बीकानेर यहाँ गलत हो जाएगा। जितनी भी पंचवर्षीय योजना है उनका एक टारगेटेड सेक्टर होता है, तो हम हमेशा पंचवर्षीय योजना पढ़ेंगे तो टारगेट सेक्टर पढ़ेंगे, किसमें किसको पूछा जाता है, क्योंकि पूछ लेते हैं पांचवी का कौन था, छठी का कौन था, सातवीं का। तो ये पूछा गया था सातवीं पंचवर्षीय योजना जो पिचासी से नब्बे चली, उसमें मुख्यतः जोर किस सेक्टर पे दिया गया? तो खाद्य उत्पादन, रोजगार व उत्पादकता पे दिया गया। राष्ट्रीय टिकाऊ खेती मिशन के अंतर्गत कौन सा उप मिशन सम्मिलित किया गया है? तो टिकाऊ मिशन में मृदा स्वास्थ्य प्रबंधन, मतलब लंबे समय तक हम जमीन से पैदा ले सकें तो मृदा स्वास्थ्य प्रबंधन। अब जीएसटी पे सवाल आता है, भारत में वस्तु और सेवा कर कब लागू हुआ? तो ये 1 जुलाई 2017 को लागू हुआ। राजस्थान में कब हुआ ये पूछा जा सकता है। राजस्थान के पश्चिमी जिलों में गरीबी उन्मूलन के लिए कौन सी एजेंसी कार्य कर रही है? तो ये कृषि विकास के लिए अंतर्राष्ट्रीय कोष और रतन टाटा ट्रस्ट। पश्चिमी जिलों में कुछ पर्यावरण में सूखा उन्मूलन के लिए कार्य कर रहे हैं, कुछ गरीबी उन्मूलन के लिए। सवाल पूछा गया गरीबी उन्मूलन का। तिरपनवा सवाल, राजस्थान में मार्च 2017 में, क्यों? क्योंकि 18 में पेपर लिया गया तो 17 के डाटा उठाए गए। सड़कों का घनत्व कितना है? तो जो तिरपन में सवाल में आपसे घनत्व पूछा था उसका राइट आंसर है 66.29।
अब 2000 हमने अभी आपको जो राजस्थान का बजट पढ़ाया है उसमें इस बार का घनत्व तो बताया गया है, उससे आप अपने आप को अपडेट कर लें। कौन सा भारत में राजकोषीय नीति का निर्धारण करता है? तो राजकोषीय नीति फाइनेंस मिनिस्ट्री के पास होती है, वित्त मंत्रालय करता है। राजस्थान में राष्ट्रीय आयुष मिशन का उद्देश्य क्या है? तो आयुष सभी चिकित्सा पद्धतियों को एक साथ लाना, मतलब आयुर्वेद, होम्योपैथी, यूनानी, योगा, प्राकृतिक चिकित्सकों को एक साथ लाके उनका विकास करना। वर्ष 2017-18 में भारत के सकल मूल्य वर्धन जीवीए ग्रॉस वैल्यू एडिशन में सेवा क्षेत्र का योगदान कितना था? तो सेवा क्षेत्र इस बार भी बढ़ा है, लेकिन तब कितना था? 55.2, राइट आंसर इज 4, 55.2%। परंपरागत कृषि विकास योजना का मुख्य उद्देश्य क्या था? सत्तावनवां सवाल था। तो परंपरागत कृषि विकास क्यों कर रहे हैं? ताकि हम जैविक खेती को प्रोत्साहित कर लें, क्योंकि पेस्टिसाइड से कैंसर और बहुत सी डिजीज हो रही हैं, तो हम वापस अपनी जैविक खेती की ओर लौट रहे हैं। तो यही परंपरागत कृषि विकास योजना का उद्देश्य था। अठावनवां सवाल इंटरेस्टिंग सवाल था, इकोनॉमिक्स का है। किस कोष का उपयोग भारत सरकार द्वारा अप्रत्याशित व्यय, मतलब अनएक्सपेक्टेड अगर एक्सपेंडिचर आ गया कोई आपके ऊपर, तो उसको पूरा करने के लिए कौन सी निधि इस्तेमाल कर सकती है? तो राइट आंसर इज आकस्मिक निधि। 59 राजस्थान मुख्यमंत्री राजश्री योजना की घोषणा किस बजट में की गई? तो ये की गई थी 2016-17, यानी ऑप्शन थ्री जो है उसमें ये घोषणा की गई थी। निम्नलिखित राजकोषीय उपायों में से किसे अर्थव्यवस्था को मंदी से उबारने के लिए प्रयुक्त किया गया? तो अर्थव्यवस्था को मंदी से उबारने के लिए तो सरकारी व्यय में वृद्धि, जो राइट आंसर माना गया। अभी सरकारी व्यय में जब वृद्धि की जाएगी तो बाजार में लिक्विडिटी बढ़ेगी, बढ़ेगी तो उस पैसे से इकोनॉमी को दोबारा से बूस्ट किया जा सकेगा, पुश किया जा सकेगा। निम्नलिखित तत्वों के कौन से समूह में उसके सब सबसे बाह्यतम कक्ष में चार, पाँच और छः इलेक्ट्रॉन होते हैं? तो ये साइंस का सवाल हो गया। तो सिलिका, नाइट्रोजन और सोडियम, सल्फर, सिलिका, नाइट्रोजन और सल्फर। सिलिका में चार है, नाइट्रोजन में पाँच है और सल्फर में छः। ये मेंडलीफ की जो आवर्त सारणी है, तो साइंस में वहाँ से सवाल पूछा गया था, तो हम मेंडलीफ की आवर्त सारणी को भी एक बार पढ़ेंगे। कौन सा वर्ष अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता वर्ष, ये पिछली बार भी जब आपको पढ़ाया तो कहा गया था, तो 2010 का जो वर्ष है वो इंटरनेशनल बायोडाइवर्सिटी ईयर हो गया, ईयर ऑफ बायोडाइवर्सिटी 2010। कौन सा पोषक तत्व एक एंटीऑक्सीडेंट नहीं है? तो ये कैरोटिनोइड विटामिन दे दिए, टोकोफेरोल विटामिन, कोलेकैल्सीफेरोल विटामिन डी, तो ये दे दिए थे। फिर बाद में इस सवाल को इन्होंने बोनस करके सभी को मार्क्स दे दिए। किस पारिस्थितिकी तंत्र में जैव भार का प्रतिलोमित पिरामिड, मतलब उल्टा पिरामिड, पिरामिड होता है त्रिभुजाकार, उल्टा पिरामिड कैसे होगा जिसका सिर है वो चौड़ा होगा, पेंदा है वो त्रिभुज की तरह तीखा होगा। तो जो चौंसठवां सवाल था तो इसमें क्या होगा? तालाब, क्योंकि तालाब में जो है वो जैव भार का पिरामिड है वो उल्टा बनता है, बाकी सारे इकोसिस्टम में क्या बनता है वो सीधा बनता है। 15 फरवरी 2017 को भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन ने सतीश धवन केंद्र से 104 सैटेलाइट भेजने का रिकॉर्ड कायम किया। वो किससे भेजे थे? तो P S L V C सैंतीस। इस तरह लैंडमार्क जो भी मिशन होते हैं वो हमेशा सवाल बनते हैं। मोबाइल संचार की फोर जी टेक्नोलॉजी में जी माने जनरेशन, फाइव जी फिफ्थ जनरेशन। कौन सा वन जीनोम की विशेषता तीन चार वृक्ष प्रजाति प्रति स्क्वायर किलोमीटर, यानी तीन चार है वो प्लांट स्पीसीज अलग अलग, तीन चार पौधे नहीं कह रहा ये, ये प्लांट स्पीसीज कह रहा है पर स्क्वायर किलोमीटर होती है। तो राइट आंसर इज शीतोष्ण। मानव शरीर में कौन सा अमीनो अम्ल नियासिन में परिवर्तित हो जाता है, विटामिन बी में कन्वर्ट हो जाता है? तो ट्रिप्टोफैन। ट्रिप्टोफैन जाके आगे विटामिन बी में कन्वर्ट हो जाता है। भारत अपने रक्षा मंत्रालय तो लड़ाकू विमान राफेल खरीद रहा है जो आ भी गया और खूब शोर भी मच गया, तो कहाँ बने थे? फ्रांस। नैनो टेक्नोलॉजी में नैनो शब्द है उसका अर्थ क्या है और किस भाषा का है? तो अगर हमें इतना पता हो यूनानी भाषा का है तो भी सही हो जाए, मतलब बोना बहुत छोटा। तो नैनो क्या होता है? दस की पावर माइनस नौ मीटर। तो नैनो का मतलब दस की पावर माइनस नौ मीटर। भारत के प्रधानमंत्री ने जनवरी 2018 में H P C L Rajasthan limited का उद्घाटन किस जिले में किया? तो आपको सारों को पता है पचपदरा बाड़मेर में आ गई है रिफाइनरी, इसमें कितना कितना रेशियो है राजस्थान का वो भी सवाल बनता है। किसने लगाई? एच पी सी एल ने लगाई, ये भी सवाल बनता है। वायुमंडल में सी ओ टू कितनी है? पॉइंट जीरो थ्री परसेंट, यानी एक परसेंट से कम है, तो ये राइट आंसर हो जाएगा। लंदन धूमकुहरा यानी लंदन जो स्मोक बना, स्मोक प्लस फोग बना, वो सवाल में पूछा गया किस वर्ष आया? तो उन्नीस सौ बावन में। दो ही स्मोक है, लॉस एंजलिस और लंदन, तो उन्नीस सौ बावन में लंदन स्मोक आया था। एन सिक्स बहु असंतृप्त वसीय अम्ल का दूसरा नाम है, तो ये बड़ा कंफ्यूजिंग सा सवाल था, किसी को उस वक्त भी नहीं आया, बाद में इसको बोनस कर दिया गया। विद्युत की मात्रा की अंतर्राष्ट्रीय मानक इकाई, हम तो क्या कहते हैं कितने एम्पियर धारा बह रही है, लेकिन अंतर्राष्ट्रीय पूछ लिया तो अंतर्राष्ट्रीय है कुलाम्ब। क्या है? कुलाम्ब। दो उम्मीदवारों के चुनाव में जिस उम्मीदवार को 39% मत प्राप्त हुए वह 19,800 मतों से पराजित हो गया। कुल कितने मत? दो तो उम्मीदवार थे, एक को 39 मिले तो दूसरे को कितने मिल गए? 61। 61 में 39 परसेंट प्लस उन्नीस हज़ार आठ सौ जोड़ेंगे तो बन जाएगा सिक्सटी वन परसेंट। इन दोनों को जोड़ेंगे तो जो इसका आंसर उन्होंने दिया था वो था नब्बे हज़ार। यहाँ दो कॉलम में से दूसरे कॉलम में दी गई संख्याएं पहले कॉलम में दी गई अक्षरों का कूट है। प्रत्येक अक्षर और उसके कूट का परीक्षण करते हुए प्रत्येक अक्षर का कूट पहचानिए। इसमें इन्होंने क्या किया, थोड़ा कॉम्प्लिकेशन करके दो की अलग सीरीज चला दी। जो एन आई के वर्ड है, एन आई इसमें से लिया के, तो ये यहाँ मैच नहीं बैठा, तो ज्ञात नहीं किया जा सकता क्योंकि दो पैरेलल सीरीज आ गई इसमें। तो दो पैरेलल सीरीज आने की वजह से ये इसका आंसर हो जाएगा ज्ञात नहीं किया जा सकता। एक धन है वो चक्रवृद्धि ब्याज में दो वर्ष में अड़तालीस सौ पचास से रुपये बढ़ता है और तीन वर्षों में पाँच हज़ार तीन सौ पैंतीस रुपये हो जाता है। तो मतलब कहने का मतलब है उसकी ब्याज दर, तो चक्रवृद्धि ब्याज के जो दर है वो फॉर्मूले हैं वो सीधे सीधे स्मूथ सवाल हैं, पूछ सकते हैं। त्रिभुज और आयतों की संख्या वो चित्र में पूछने का ये फेवरेट सवाल है, RPSC का एक जरूर पूछेगी, जहाँ भी रीजनिंग सिलेबस का पार्ट होगा वहाँ ये जरूर पूछा जाएगा। तो इसमें आठ आंसर दिया गया था आंसर की में, मैं आपको बता दूं ये सॉल्व अब हम करेंगे जब बात करेंगे। ये ब्लड रिलेशन का सवाल आ गया, ए और बी बहनें हैं, आर और एस भाई है, बी और एस का क्या संबंध है, तो इसका आंसर हो जाएगा मौसी। दो मिश्र धातुओं में तांबे और टीन का अनुपात तीन अनुपात चार है और दूसरे में एक अनुपात छः है। यदि प्रथम मिश्र धातु में सात किलोग्राम दूसरी में इक्कीस, यानी वो ली भी एक अनुपात तीन में लिया गया, तो नई मिश्र धातु में क्या होगा, तो एक अनुपात तीन में लेने के लिए इसको तीन करो, इसको अठारह, तो अठारह और चार बाईस, तीन और तीन छः, तो इसमें जब हम बात करेंगे तो ये बन जाएगा छः अनुपात बाईस यानी तीन अनुपात ग्यारह, तो पहला आंसर सही हो जाएगा। अब ये कथन कार्यवाहियों की बात की गई है, तो ये थोड़ा सा लॉजिकल सवाल है, सोचने का सवाल है, लेकिन एक एक नंबर के लिए कट ऑफ में मारामारी होती है, तो उम्मीद है कि आप थोड़ा इसके लिए प्रैक्टिस करके जाएंगे। कथन है मानसून के समय मलेरिया रोगों की संख्या में काफ़ी बढ़ोतरी हो जाती है, क्या करना चाहिए? विधानसभा में प्रश्न उठाना चाहिए, जनता द्वारा इसकी रोकथाम के उपायों को सरकार द्वारा पर्याप्त सूचना दी जानी चाहिए, सभी अस्पतालों को मलेरिया रोगियों के लिए तैयार कर देना चाहिए, सुसज्जित करना चाहिए। तो विधानसभा में प्रश्न उठाने से क्या होगा, वहाँ पे कमेटी बनेगी, कमेटी डिसीजन लेगी, तब तक मलेरिया का सीजन चला जाएगा। तो पहला अव्यवहारिक है केवल दो और तीन, ये इसका आंसर हो जाएगा 82 का, 82 का आंसर हो जाएगा सेकंड और थर्ड। नीचे दिए गए पाई चार्ट, वही पाई चार्ट पूछा था स्टैटिक्स में, तो इसमें ये पूछ रहा है कॉरपोरेट और केंद्र सरकार से एकत्रित राशि का लगभग अनुपात क्या है, एक्यूरेट नहीं पूछ रहा, लगभग पूछ रहा है।
तो इसको जब हम जोड़ते हैं तो तैंतीस और ग्यारह चौवालीस, चौवालीस और सोलह साठ, साठ और चार चौंसठ, चौंसठ और दो छियासठ, तो केंद्र सरकार का हिस्सा हो गया चौंतीस। अब ये सवाल में पूछ रहा है कॉरपोरेट और केंद्र का अनुपात, यानी ग्यारह अनुपात चौंतीस, मतलब एक अनुपात तीन। अप्रोक्सीमेटली पूछा ना, तैंतीस में एक्यूरेट हो जाता, तो राइट आंसर इज टू। श्रृंखला है पंद्रह, पैंतीस, सतहत्तर, एक सौ तिरालीस, इसमें क्या आएगा? तो ये बड़ा इजी सवाल था। तीन इंटू पाँच बराबर पंद्रह, पाँच इंटू सात पैंतीस, सात इंटू ग्यारह सतहत्तर, ग्यारह इंटू तेरह एक सौ तिरालीस, तो तेरह इंटू सत्रह, तेरह इंटू सत्रह is equal to two twenty one, right answer is four. तो चौथा इसका आंसर हो जाएगा। दो तर्क दिए गए हैं, आपको निर्णय करना भी कौन सा मजबूत तर्क है, कौन सा कमजोर तर्क है। तो ये कह रहे हैं भी विश्वविद्यालयों में छात्र संघ चुनावों पर प्रतिबंध लगा दिया जाना चाहिए, बिल्कुल। यह विश्वविद्यालयों में एक अकादमिक वातावरण तैयार करने में सहायक होगा, बिल्कुल सही बात। नहीं, भविष्य में कोई राजनेता, तो राजनेता सिर्फ विश्वविद्यालयों से थोड़ी आते हैं, हमारे तो पंचायतों से, नगर पालिका, नगर निगम, बहुत सी जगह जहाँ से हमें भविष्य के नेता प्राप्त होते हैं। तो यूनिवर्सिटी को पढ़ाई के लिए रखना चाहिए, तो ये सही चीज़ थी इसमें। जयपुर का परकोटा किस लिए चर्चा में आया? क्योंकि यूनेस्को ने क्या किया था, उसको विश्व धरोहर सूची में शामिल किया था। तो राइट आंसर चार, ये करंट का सवाल हो गया। प्रतीक हजेला कौन है? प्रतीक हजेला बड़ी चर्चा में रहा था क्योंकि वो अमित शाह, नरेंद्र मोदी, एनसीसी, एनपीआर चल रहा था। तो ये राष्ट्रीय नागरिक रजिस्टर एनपीआर जो नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर है उसके असम राज्य के कोऑर्डिनेटर थे। प्रधानमंत्री के विज्ञान तकनीकी और नवोन्मेष सलाहकार परिषद के मुखिया कौन है? तो ये है के विजय राघवन। तो उस टाइम के विजय राघवन इनके हुआ करते थे। बिमस्टेक, तो बे ऑफ बंगाल इनिशिएटिव वाला जो है उसका मुख्यालय कहाँ है? तो ये ढाका में। सार्क का कहाँ है? काठमांडू में। तो ये थोड़ा ध्यान रखने वाली बात है, तो इनके मुख्यालय की पूछ सकते हैं। 24 फरवरी 2018 को मेलबोर्न में जिम्नास्टिक वर्ल्ड वर्ल्ड कप में व्यक्तिगत मेडल प्राप्त करने वाले भारतीय जिम्नास्टिक कौन थी? अरुणा बुद्धा रेड्डी। तो अरुणा बुद्धा रेड्डी जो हैदराबाद की है, उन्होंने इसमें व्यक्तिगत स्पर्धा में मेडल प्राप्त किया था भारतीय जिम्नास्टिक से। हमारे अभी भी स्पोर्ट्स में हमने नए नए अचीवमेंट हासिल किए हैं। Sub Inspector है, पुलिस की नौकरी है, एक्टिव नौकरी है, तो सवाल पूछे जाते हैं। यूएस ओपन टेनिस की महिला विजेता नाओमी ओसाका। अब तो इस, इस बार तो इसने टोक्यो ओलंपिक के लिए ब्रेक ले रखा है, लेकिन इस बार जो भी होगी चारों, Wimbledon, French Open, American Open और US Open, sorry US Open, French Open, Wimbledon, Australian Open, चारों में male winner, female winner, first runner up और मिक्स विनर, ये हमें याद करके जाएंगे ताकि कोई सवाल आए तो हमसे गलत ना हो। कौन सा भारतीय खिलाड़ी अब तक के एशियाई खेलों में पदक जीतने वाला सबसे कम उम्र का खिलाड़ी है? तो ये है शार्दुल विहान। शार्दुल विहान कौन था? ये पंद्रह साल का लड़का था जिसने डबल ट्रैप शूटिंग में पदक जीता था एशियाई गेम्स में, तो शार्दुल विहान। पाणिनि भाषा प्रयोगशाला का उद्देश्य, ये बड़ा कंफ्यूजिंग सवाल दिया था क्योंकि पाणिनि देख के सभी का ध्यान संस्कृत पे जाता है, लेकिन राइट आंसर था हिंदी और अन्य भारतीय भाषाओं के पठन और लेखन को प्रोत्साहित करना, क्योंकि अभी थोड़ी पढ़ने की आदत कम होती जा रही है, उस चक्कर में बनाया था, तो ये संस्कृत ना होके हिंदी और अन्य भारतीय भाषाएं होगा। चौरानवेवा सवाल, राजस्थान के निम्नलिखित खिलाड़ियों में उस खिलाड़ी को चिन्हित कीजिए जिसने हाल ही में संपन्न एशियाई खेलों में एकल स्पर्धा में पदक जीता। तो ये दो खिलाड़ियों ने जीत लिया था, इसलिए इस सवाल को इन्होंने क्या किया, बोनस कर दिया, सभी को मार्क्स दे दिए। कामकोसा के बारे में C O M C S A कथनों को पढ़िए। यह भारत और संयुक्त राज्य अमेरिका की सरकार के मध्य समझौता है, बिल्कुल सही। यह दोनों राष्ट्रों के मध्य सांस्कृतिक नहीं, यह सांस्कृतिक नहीं था, ये कम्युनिकेशन कंपेटिबिलिटी एंड सिक्योरिटी के लिए बना था, तो ये बी आंसर गलत हो जाएगा, केवल ए ही सत्य है। 96 सवाल आते हैं अमेरिकन सीनेटर जॉन मैकेन के बारे में। ये एरिजोना के सीनेटर थे, अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव में रिपब्लिक पार्टी के कैंडिडेट थे, दोनों ही बात सही है, तो ए और बी दोनों सत्य है। अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव इस बार हुआ है, तो ये इंपॉर्टेंट सवाल है। अमेरिकन प्रेसिडेंट इलेक्शन को हम अच्छे से पढ़ेंगे ताकि Sub Inspector में जो सवाल आए वो गलत ना हो। अन्नपूर्णा दूध योजना के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इस सवाल को हटा दिया था क्योंकि इस सवाल में थोड़ा सा कंफ्यूजन ए और छह पॉइंटों को लेके आ गया था। शहर में शहरी के क्षेत्र को मेंशन करके इन्होंने कंफ्यूज कर दिया, फिर इसका बोनस मार्किंग कर दी। तो 98 ललित कला अकादमी का नया अध्यक्ष किसे बनाया गया था? तो एम एल श्रीवास्तव। अब वर्तमान में कौन है वो हम आपको राजस्थान के क्लासेज में कराएंगे। सोनम वांगचुक के अतिरिक्त दूसरे भारतीय जिन्होंने इस वर्ष यानी 2018 जब हमारा पेपर हो रहा था 7 अक्टूबर को रमन मैग्सेसे जीता, तो ये कौन है? भरत वाटवानी। कौन है ये भरत वाटवानी? ये है साइकेट्रिस्ट। तो ये मनोस्वास्थ्य के लिए किया इन्होंने काम, तो ये रमन मैग्सेसे जीता था। अंतिम सवाल है, जिनसन जॉनसन ने एशियाई खेलों में दो पदक जीते, तो जिनसन जॉनसन किस कैटेगरी का प्लेयर है? 1500 मीटर का और 800 मीटर का। कहाँ के हैं ये? तो लगता है विदेशी सा नाम, लेकिन ये केरल के हैं। और कहाँ है? नायब सूबेदार है आर्मी के अंदर, जेसीओ है, नायब सूबेदार है भी इनके पास पद।
और इन्होंने क्या किया था, इन्होंने 1500 मीटर का 24 साल पुराना नेशनल रिकॉर्ड क्रैक किया था, इसलिए इनको सवाल के रूप में पूछ लिया गया। तो ये सौ सवाल थे जो पूछे गए, तो हम इसी के आधार पे देखेंगे गेम्स में से कैसे सवाल आते हैं, आर्ट एंड कल्चर में कैसे सवाल आते हैं। तो हम इसको आगे अपनी तैयारी को जारी रखेंगे। आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को, बेल आइकन ज़रूर दबा दें, क्योंकि अब रिमेनिंग बहत्तर दिनों के अंदर बहुत तेज़ी से आपको Sub Inspector का पूरा कोर्स करवाया जाएगा। धन्यवाद।